Hello friends, once again welcome back to your own YouTube channel Learning Need. और जैसा कि आपको पता है कि डेली सुबह दस बजे की आपकी जो क्लास होती है वो होती है लैंग्वेज क्लास। देखते हैं यहाँ पे हम हिंदी, संस्कृत, इंग्लिश तीनों एक साथ। अभी सुबह मैंने जो है अयोध्या राम मंदिर पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का जो है कलेक्शन आपको दिया है। अगर आपने नहीं देखा है नोटिफिकेशन, क्योंकि गया नहीं है शायद, तो आप देख लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन बिना टाइम वेस्ट किए। जितने भी लोग जुड़ चुके हैं सबको गुड मॉर्निंग। और कल जो मैंने इंग्लिश का टेस्ट लिया था उसमें जो आपने ईमानदारी से कमेंट किया कि मार्क्स बहुत कम आए हैं, तो ये एक चिंताजनक जो है विषय है, क्योंकि सारी पढ़ाई हुई चीज़ थी। आज मैंने जो है थोड़ा ईजी लेवल का टेस्ट इंक्लूड किया है, देखिएगा शायद आज कुछ ठीक मार्क्स आ जाए उसमें। और देखिए पढ़ाना मेरा काम है, लेकिन उसे याद रखना ये तो आपको ही करना होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो पहला प्रश्न है वो है, रमा शब्द का पंचमी द्विवचन क्या होगा? रमाभ्याम, रमयोः, रमाशु, रमाः। तो पंचमी द्विवचन में सब में वही भ्याम लगता है, लास्ट में अभ्याम लग जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाता है, रमाभ्याम, बिल्कुल सही उत्तर। भ्रातरौ में समास है कौन सा? द्विगु, कर्मधाराय, द्वंद्व, बहुव्रीहि। तो यहाँ पे जो है द्वंद्व समास है, हालांकि एक शेष द्वंद्व है, द्वंद्व समास हो जाता है। रामः शब्द का तृतीय विभक्ति बहुवचन में क्या रूप बनेगा? रामैः, रामाः, रामेभ्यः, रामेषु। तृतीया विभक्ति का बहुवचन रूप क्या होगा? रामः का, यानी राम का जो शब्द रूप होता है। चलिए देखेंगे उत्तर यहाँ पे जो सही होता है आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता है, रामैः बनेगा आपका तृतीया विभक्ति बहुवचन में। चल में कत्वा प्रत्यय लगाने से क्या रूप बनेगा? चालित्वा, चलित्वा, चलन, चालित। कत्वा प्रत्यय में त्वा शेष बचता है, तो सही उत्तर होता है यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी, चलित्वा बनेगा आपका सही शब्द। इनमें से कौन अनुनासिक उच्चारण नहीं है? देख लीजिए म यहाँ जो आपका रहता है न ल, अनुनासिक उच्चारण जो ना हो जिसका, तो यहाँ पे जो सही उत्तर होता है ल का जो है वो अनुनासिक ये वर्ण है ही नहीं, तो अनुनासिक उच्चारण क्या होगा? बिल्कुल बिल्कुल सही सभी का। अगला देखते हैं, घ व्यंजन है क्या? स्पर्श व्यंजन, उष्ण व्यंजन, संयुक्त व्यंजन, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर ए, स्पर्श व्यंजन है। स्टार्टिंग के ट्वेंटी फाइव जो आपके वर्ण रहते हैं क ख ग घ से पूरे स्पर्श रहते हैं। यूपाय दारु अस्ति, यहाँ पे यूपाय में कौन सी विभक्ति प्रयुक्त हुई है? तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, द्वितीया। आय लगा है लास्ट में, वैसे इसका शब्द रूप देख के ही समझ में आ रहा है कि कौन सी विभक्ति है। बिल्कुल सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है, चतुर्थी विभक्ति। अनश्यत क्रियापद में प्रयुक्त लकार, पुरुष और वचन कौन कौन से हैं? लंग लकार यहाँ से सब में कॉमन है, सिर्फ आपको क्या देखना है, पुरुष और वचन। प्रथम बहुवचन, उत्तम एक वचन, प्रथम एक वचन या मध्यम एक वचन।
तो अनश्यत में जो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, लंग लकार, प्रथम पुरुष और एक वचन रूप है। इसमें से कौन सर्वनाम नहीं है? त्वत्, मया, यूयम, अत्र। और सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर डी, अत्र जो है ये एक अव्यय है, ये सर्वनाम नहीं है। निरक्षरः का विलोम होगा क्या? साक्षरः, अल्पज्ञः, मूर्खः, पृथु। उत्तर सही जाता है इस प्रश्न के लिए निरक्षर का विलोम साक्षरः, तो ये सही आंसर हो गया। आ जाते हैं हिंदी पे। इस इनमें से उत्क्षिप्त व्यंजन कौन कौन से हैं? तो यहाँ पे आप देखिए दो दो व्यंजनों का सेट दिया है, प, फ, उ, उ, ड़, ढ या फिर च, छ। चलिए देख लेते हैं उत्तर जो यहाँ पे सही होता है आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। एक्चुअली ये जो एक्चुअल वर्ण होते हैं, व्यंजन होते हैं, ये होते हैं ड, ढ, ये होता है। इसमें ये आप कैसे नीचे बिंदी लगा दें, इसका उच्चारण भी इसके वजह से बदल जाता है। ये आपके उत्क्षिप्त व्यंजन कहलाते हैं। चिंतामणि किसका निबंध संग्रह है? बाल मुकुंद गुप्त का, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का या फिर श्याम सुंदर दास जी का। तो यहाँ पे चलिए देख लेते हैं, यहाँ पे सही उत्तर जो आपका हो जाता है वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का निबंध संग्रह है चिंतामणि, ये सही आंसर हो जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, इत्यादि संकेतक चिन्ह है कौन सा, यानी कि एटसेट्रा के लिए कौन सा चिन्ह लगाया जाता है। यहाँ पे देख लीजिए, कुछ भी आप लिख रहे हैं फिर इत्यादि लिखना है तो आप कौन सा चिन्ह लगाएंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही होता है। हालांकि तीन डॉट जो है वो इनफ रहता है, बेसिकली हम तीन डॉट का यूज़ ही करते हैं इसमें, तो ये सही आंसर इसका हो जाता है। राह खर्च का सही सामाजिक विग्रह निम्न में से कौन सा है? राह में खर्च, राह के लिए खर्च, राह पर खर्च या राह दे खर्च। उत्तर सही होता है यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी, राह के लिए खर्च। चौवन को हिंदी में ब्लैंक कहते हैं, अभी तो मैंने बोल के ही बता दिया, तो अभी आप देख लीजिए क्या कहते हैं, चौवन, चौवालीस, चौंसठ, बयालीस। उत्तर मैंने पहले ही बता दिया इसको पढ़ने के चक्कर में, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाता है, चौवन करेक्ट आंसर। नीर भरे नैना तऊ न प्यास बुझाई, कौन सा अलंकार है यहाँ पे? उत्प्रेक्षा अलंकार, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार, विशेषोक्ति अलंकार या वक्रोक्ति अलंकार। नीर भरे नैना तऊ न प्यास बुझाई।
तो यहाँ पे जो सही उत्तर हो जाता है आपका वो हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, विशेषोक्ति अलंकार यहाँ पर हो जाएगा। होता क्या है बेसिकली विशेषोक्ति अलंकार क्या होता है, जिसमें आ, पूरे कारण, संपूर्ण कारण के होने पर भी फल का न कहना कि फल जो है वो नहीं होता है, मतलब ये कारण है नीर भरे नैना, मतलब कि नैना में जो है नीर भरा हुआ है, मतलब कारण संपूर्ण है, रीज़न है प्यास बुझने का, फिर भी प्यास बुझ नहीं रही है। तो जहाँ पे ऐसी सिचुएशन हो कि कारण है, सारी चीज़ें हैं, सब कुछ है, लेकिन भी फल जो है उसका रिजल्ट जो है वो नहीं आ रहा, उसको नकारा जा रहा हो, वहाँ पे आपका विशेषोक्ति अलंकार हो जाता है। निम्नलिखित में से एक शब्द तत्सम है, सपूत, सरीसृप, सांकल, सांझ। तो यहाँ पे जो सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी, सरीसृप। ये सही आंसर हो जाएगा, ये तत्सम शब्द है। घबराहट में प्रत्यय है अट, हट, आहट, राहट। सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी, आहट। हिंदी भाषा में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जापानी भाषा से लिया गया है? चाय, रिक्शा, कमीज, लीची। तो यहाँ पे जो सही उत्तर है वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी, रिक्शा। ये जो है जापानी भाषा से लिया गया शब्द है। अंग अंग ढीला होना, इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा? निम्न विकल्पों में से आपको बताना है। बहुत कम थकना, बहुत थक जाना, थक न जाना एक्चुअली, बहुत चोट लगना या बहुत थक जाना। तो इसका अर्थ जो होता है वो बिल्कुल बिल्कुल सभी का सही ऑप्शन नंबर डी हो जाता है, बहुत थक जाना मतलब अंग अंग ढीला होना, इस मुहावरे का प्रयोग इसके लिए किया जाता है। इंग्लिश में देखिए आज मैंने थोड़ा इजी लेवल का यू जो है इंक्लूड किया है और पढ़ाई हुई चीज़ें हैं। कोशिश करिएगा कि एटलीस्ट पाँच में से दस तो आई I mean mean, दस में से पाँच तो आपके आज सही हो ही जाएं। कल एक दो तीन इस तरह से सही हुए थे काफ़ी लोगों के, जो कि एक चिंताजनक बात है क्योंकि पढ़ी हुई चीज़ है, हर चीज़ की हिंदी बता बता के एक्सप्लेन किया है, आपको याद होना ही चाहिए। इतने जल्दी भूलेंगे तो एग्ज़ाम तक क्या होगा। चलिए देखेंगे तो यहाँ पे आपको सिनोनिम बताना है, समानार्थी शब्द एब्यूज़। कोई हिंदी हेल्प नहीं, जब आप आंसर गेस कर लेंगे तभी इसकी हिंदी बताई जाएगी। यूज, फ्रेज, स्कॉन, रेज। उत्तर देखते हैं यहाँ पे जो सही हो जाता है इस प्रश्न के लिए वो हो जाता है आपका option number C, scorn. Abuse का अर्थ होता है दुर्व्यवहार करना या गाली देना, और इसका समानार्थी शब्द हो जाएगा स्कॉर्न, यानी इसका अर्थ भी यही होता है दुर्व्यवहार करना। Okay, docile, submissive, stubborn, strong, changeable.
तो यहाँ पे सही उत्तर होता है यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगर आपने ए गेस किया था तो सही है। अब इसका अर्थ बता देते, इसका अर्थ होता है विनीत या आज्ञाधीन जो होता है, ठीक है, जिसको ईजिली कंट्रोल किया जा सकता है, जो भी आज्ञा दो वही मानता है, जो कह दो वही करता है, तो वही जो है इस दोनों का अर्थ हो जाता है। Considerate, agreeable, kind, like minded और थॉटफुल। फटाफट से गेस करिए, समानार्थी शब्द आपको यहाँ पे ढूंढने हैं। तो यहाँ पे जो सही उत्तर होता है आपका इस प्रश्न के लिए वो हो जाता है थॉटफुल, क्योंकि कंसिडरेट का अर्थ होता है विचारशील, जो दूसरों का ध्यान रखता हो, आ, सोचता हो दूसरों के बारे में, हमेशा कुछ ना कुछ विचार, यानी थॉटफुल जिसको हम कह सकते हैं एक अदर वर्ड में, वो हो जाता है इसका। नर्चर, ये भी कराया हुआ है। To encourage, to grow, to see, to maintain. मुझे लगता है कि टेस्ट लेने की ज़रूरत है आप लोगों की, क्योंकि पढ़ाने के लिए तो इंग्लिश सबसे ज़्यादा मैंने पढ़ाई है, इतने प्रैक्टिस सेट दिए हैं, सौ से भी ज़्यादा प्रैक्टिस सेट हो चुके हैं चैनल पे इंग्लिश के, फिर भी गलत हो जा रहे हैं आंसर। तो बहुत ज़रूरत है कि आप थोड़ा सा रिवीजन करते रहिए चीज़ों का। तो यहाँ पे जो सही आंसर होता है आपका इस क्वेश्चन के लिए वो हो जाता है option number A, to encourage. Nurture मतलब होता है पोषण करना या प्रोत्साहन देना, दोनों सेंस में यूज़ होता है। तो इनकरेज का मतलब भी होता है प्रोत्साहन देना। Deny, regain, refuse, repair, reduce, समानार्थी शब्द, सिनोनिम। तो यहाँ पे जो सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए आपका वो हो जाता है option number B, refuse. Deny का मतलब होता है अस्वीकार करना करना या इनकार कर देना, रिफ्यूज़ का मतलब भी होता है इनकार कर देना या अस्वीकार कर देना। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, जहाँ पे आपको बताना है अपोजिट वर्ड यानी कि antonym. Veneration, fear, reverence, remorse, disrespect. सही उत्तर होता है यहाँ पे आपका option number D, disrespect. Veneration का मतलब होता है आदर, श्रद्धा, सम्मान, ठीक है, तो डिसरिस्पेक्ट का मतलब होता है अनादर। इंसोलेंट, इग्नोरेंट, प्राउड, लॉडेबल और हम्बल। अपोजिट वर्ड फटाफट से चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाता है आपका हम्बल, इसका सही आंसर होगा, क्योंकि इंसोलेंट का मतलब होता है बदतमीज़, जिसे हम कहते हैं दंड, बदतमीज़ टाइप का, और हम्बल मतलब जो विनीत हो एकदम। Urban, rustic, rural, civil, foreign. Answer सही होता है यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी रूरल, इसका करेक्ट आंसर। अर्बन मतलब होता है शहरी और रूरल मतलब होता है ग्रामीण, तो शहर और गांव दोनों अपोजिट में आ जाते हैं। Incredible, possible, believable, enjoyable, imaginary.
तो यहाँ पे चलिए देख लेते हैं, जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि इसका अर्थ हुआ विश्वसनीय, जिस पे विश्वास किया जा सके। और इनक्रेडिबल मतलब होता है अतुलनीय या अविश्वसनीय जिसे हम कहते हैं, ठीक है। तो इनक्रेडिबल और ये आपके विलेबल दोनों आपस में अपोजिट हो जाते हैं। Concur, disagree, disappear, disarrange, discourage. Answer सही होता है। प्लीज़ कमेंट करके ऑनेस्टली बताइएगा कितने सही हुए हैं इंग्लिश में दस में से। डिसएग्री, डिसएग्री मतलब क्या होता है? असहमत होना, और कॉन्कर का मतलब होता है सहमत होना, किसी से अपनी सहमति देना। तो ये जो है आपस में विलोम शब्द हो जाते हैं। तो ये हमारा छोटा सा सेशन था। I just hope कि आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब भी करिएगा। ऑल्सो अभी राम मंदिर वाला वीडियो आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए, क्योंकि उसको मैंने काफ़ी मेहनत से टाइप करके आपके लिए प्रोवाइड कराया है, और उसका जो है पीडीएफ भी मैं जल्द से जल्द थोड़ा अच्छे से बना बना के उसमें अपना वाटरमार्क वगैरह लगा के दे दूँगी Telegram Channel पे। जिन लोगों ने नहीं ज्वाइन किया है Telegram Channel तो लिंक दी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। So thanks for watching, keep studying and bye bye.